स्वागत है बच्चों आप सबका ऑनलाइन क्लास में। आज हम क्लास इलेवन में भूगोल विषय के अंतर्गत लेसन इलेवन, जिसका नाम है जैव विविधता एवं संरक्षण। यह भूगोल विषय के अंतर्गत पार्ट वन में लास्ट लेसन है, जैव विविधता एवं संरक्षण या बायोडायवर्सिटी एंड कंजर्वेशन। इस अध्याय की आज हम विस्तृत चर्चा करेंगे, विस्तृत बिंदुओं को देखेंगे क्या क्या हमें पढ़ना है। तो आप देख रहे हैं जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं, आनुवंशिक जैव विविधता, प्रजातीय विविधता क्या है, पारितंत्रीय विविधता, जैव विविधता का महत्व, जैव विविधता का ह्रास और जैव विविधता का संरक्षण। ये सभी बिंदु इस लेसन में हमें पढ़ने हैं। तो सबसे पहले महत्वपूर्ण शब्दावली के अंतर्गत जो कठिन शब्द हैं इन्हें हम देखेंगे कि जैव विविधता यानी बायोडायवर्सिटी, ठीक है, क्या है। पृथ्वी पर किसी प्रदेश के पौधों, प्राणियों और सूक्ष्म जीवों की विविधता को जैव विविधता कहते हैं। जैव आपने पढ़ा होगा पिछले लेसन में, जैव और अजैव, ठीक है। तो इस लेसन में हमें जैव पढ़ना है, जैव विविधता। जैव में क्या आता है? पौधे आते हैं, प्राणी और सभी प्रकार के सूक्ष्म जीव। तो इनके अन, इनकी प्रजातियों में जो विभिन्नता है, जो विविधता पाई जाती है, ये सब क्या कहलाती है? जैव विविधता या बायोडायवर्सिटी। दूसरा है आनुवंशिकता। जीवधारियों की एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में विभिन्न लक्षणों के प्रेक्षण या संचरण को आनुवंशिकता कहते हैं। ये आप जानते भी हैं, जैसे कहते हैं कि ये तो इसकी हेरिडिटी है या जेनेटिक है, ठीक है ना। तो जो लक्षण हमारी पिछली पीढ़ियों से अगली पीढ़ियों में आगे चलायमान होते हैं या हमें दिखाई देते हैं या फिर संचरण होते रहते हैं, आगे बढ़ते रहते हैं पीढ़ी दर पीढ़ी, तो वह क्या कहलाती है? आनुवंशिकता। और अगला है अनु आनुवंशिकी। आनुवंशिक लक्षणों के पीढ़ी दर पीढ़ी संचरण की विधियों और कारणों के अध्ययन को, ठीक है, जो जो लक्षण पीढ़ी दर पीढ़ी आगे जा रहे हैं इनके अध्ययन को हम क्या कहेंगे? आनुवंशिकी। और अगला है हॉट स्पॉट। हॉट स्पॉट क्या है? ये कोरोना वाला हॉट स्पॉट नहीं है, आप इसे देखिए। हॉट स्पॉट क्या है? अत्यधिक जैव विविधता वाले क्षेत्र। अब जैव विविधता आप समझ गए हैं कि क्या है। तो जहाँ पर सर्वाधिक जीवों के विविधता पाई जाती है ऐसे क्षेत्र को हम क्या कहेंगे? हॉट स्पॉट। अगला है रेड लिस्ट, विश्व की संकटग्रस्त प्रजातियों की लिस्ट। जो कुछ प्रजातियां ऐसी होती हैं जो संकटग्रस्त हैं, ठीक है ना, जिनके ऊपर अधिक संकट है समाप्त होने की, तो वो क्या कहलाएगी? Red list. उसके बाद है IUCN, इसका पूरा नाम क्या है? International Union for the Conservation of Nature and Natural Resources. ये क्या संस्था करती है? विश्व में संकटग्रस्त प्रजातियों के पहचान करने वाली एक संस्था है। ठीक, उसके बाद देखते हैं जैव विविधता क्या है। जैव विविधता के लिए अंग्रेजी भाषा में बायोडायवर्सिटी शब्द का प्रयोग किया जाता है, जिसमें बायो का अर्थ जीव तथा डाइवर्सिटी का अर्थ है विविधता। किसी निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में पाए जाने वाले जीवों की संख्या और उनकी विविधता को जैव विविधता कहते हैं। अर्थात जितने प्रकार के जीव हैं वो प्रकार और उनकी संख्या क्या कहलाती है? जैव विविधता। और अब है आनुवंशिक जैव विविधता। जीवन निर्माण के लिए जीन एक महत्वपूर्ण मूलभूत इकाई है। किसी प्रजाति में जीन की विविधता ही आनुवंशिक जैव विविधता है। मानव आनुवंशिक रूप से होमोसेपियंस प्रजाति से संबंधित है। बच्चों, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? होमोसेपियंस। ठीक है, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? होमोसेपियंस प्रजाति से संबंधित है, जिसमें कद, रंग और अलग दिखावट जैसे शारीरिक लक्षणों में काफ़ी भिन्नता है। इसका कारण आनुवंशिक विविधता है और यह विविधता समान भौतिक लक्षणों वाले जीवों के समूह को प्रजाति कहते हैं। ठीक है ना, प्रजाति क्या है? समान भौतिक लक्षण। भौतिक लक्षण या हमें जो शारीरिक रूप से, बाह्य रूप से जो दिखाई देते हैं, वो चाहे आँखों का आकार हो या बालों का शेप हो, जैसा भी है, तो जो हमें ओठ का आकार, नाक का आकार, सिर का आकार, जो बाहरी लक्षण हमें दिखाई देते हैं, ऐसे जीवों के समूह को हम क्या कहते हैं? प्रजाति। अब प्रजाति विविधता, प्रजाति आपने देख लिया क्या है। अब प्रजातियों में जो विविधता पाई जाती है, जो विभिन्नता है, जो डाइवर्सिटी है, वो क्या कहलाती है? पृथ्वी पर अनेक जातियां रहती हैं। सभी जातियों की शारीरिक बनावट एक दूसरे से भिन्न होती है। विभिन्न जातियों के बीच मिलने वाले अंतर प्रजातीय विविधता कहलाती है और जातिगत विविधता ही जैव विविधता को स्पष्ट करती है। उसके बाद पारितंत्र विविधता, ठीक है, पारितंत्र विविधता क्या, पारितंत्र क्या है आपने पिछले लेसन नंबर टेन में पढ़ा है। तो पारितंत्र की विविधता किसे कहते हैं? पारितंत्रों के प्रकारों में व्यापक भिन्नता और प्रत्येक प्रकार के पारितंत्रों में होने वाली पारितंत्रीय प्रक्रियाएं तथा आवास स्थानों की भिन्नता ही पारितंत्रीय विविधता कहलाती है। ये जो पारितंत्र है, इसके प्रकार हैं और जो प्रक्रियाएं हैं, ये पिछले लेसन टेन में आपको बताया गया, तो आप उसको भी ठीक से समझ समझ गए होंगे, तो ये लेसन आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। उसके बाद है जैव विविधता का महत्व क्या है। ठीक है, जैव विविधता आपको पता लग गया क्या है, तो इसका जो महत्व है क्यों है, जैव विविधता ने मानव संस्कृति के विकास में बहुत योगदान दिया है। इसी प्रकार मानव समुदाय ने भी आनुवंशिक, प्रजातीय व पारिस्थितिक स्तरों पर प्राकृतिक विविधता को बनाए रखने में बड़ा योगदान दिया है। जैव विविधता की पारिस्थितिक, आर्थिक और वैज्ञानिक भूमिकाएँ निम्न प्रकार से है, ठीक है। तो जो जैव विविधता है इसकी कई भूमिकाएँ हैं और यह भूमिका पारिस्थितिक रूप से, आर्थिक रूप से और वैज्ञानिक रूप से कई प्रकार से हैं। तो हम इसका क्रमशः बारी बारी से देखेंगे कि सबसे पहले हम देखते हैं पारिस्थितिक भूमिका क्या है जैव विविधता की। पारितंत्र में विविध प्रजातियों में कोई ना कोई क्रिया, जो प्रजातियां हैं कोई ना कोई क्रियाएं करती रहती हैं। पारितंत्र में कोई भी प्रजाति बिना कारण ना तो विकसित होती है और ना ही बनी रह सकती है। अर्थात प्रत्येक जीव अपनी ज़रूरत पूरा करने के साथ साथ दूसरे जीवों के पनपने में भी सहायक होता है। किसी क्षेत्र में जैव विविधता की अधिकता उस क्षेत्र के पारितंत्र को शुद्ध और अस्थायी बनाए रखने में सहायक होता है। जैव विविधता की आर्थिक भूमिका क्या है? ये तो था पारिस्थितिक, और अब है आर्थिक भूमिका। जैव विविधता मानव समुदाय के लिए एक वरदान साबित है, जिसके माध्यम से वह अपना आर्थिक विकास कर सकता है। खाद्य फसलें, पशु, वन संसाधन, दवा संसाधन आदि कुछ प्रमुख आर्थिक महत्व के उत्पाद हैं जो मानव को जैव विविधता के फलस्वरूप उपलब्ध होते हैं। अब जैव विविधता के वैज्ञानिक भूमिका क्या है? जैव विविधता बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि प्रजाति हमें यह प्रजाति हमें यह संकेत कर सक कर सकती है कि जीवन का आरंभ कब और कैसे हुआ, यह भविष्य में कैसे विकसित होगा। इसके माध्यम से क्षेत्र विशेष में मिलने वाली प्रमुख प्रजातियों से उनके विकास, वितरण, उनके विनाश के कारणों व उनका व उनका पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों को समझने में सहायता मिलती है। इसके अतिरिक्त मानव व जैविक तत्वों के मध्य संबंधों को समझने में भी सहायता मिलती है। तो यह है वैज्ञानिक भूमिका। आप इसको कई बार देखें, समझें, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, ज़्यादा टफ नहीं है। अब है जैव विविधता का ह्रास। ये जो बायोडाइवर्सिटी आपने देखी विभिन्न प्रकार के जीवों के, वनस्पतियों के, तो इनमें जो विविधता है इनका ह्रास हो रहा है, कमी हो रही है। तो तीव्र गति से बढ़ती जनसंख्या के कारण प्राकृतिक संसाधनों का उपभोग अधिक होने लगा है।
इससे विश्व के विभिन्न भागों में प्रजातियों तथा उनके आवास स्थानों में तेजी से कमी आई है। विश्व के 50 प्रतिशत प्रजातियाँ उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में मिलती हैं। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र आपको पता होगा, हमारी पृथ्वी के मध्य का जो भूमध्य रेखा के आसपास का क्षेत्र है वह क्या है? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। तो सर्वाधिक जो बायोडाइवर्सिटी कहाँ मिलती है? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में मिलती है। जनसंख्या की विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए प्राकृतिक संसाधनों का दोहन और वनोन्मूलन यानी पौधों, पेड़ पौधों का समाप्त होना, उन्मूलन होना अत्यधिक हुआ है, जो धीरे धीरे जैवमंडल के लिए हानिकारक सिद्ध हुआ है। इसके अतिरिक्त प्राकृतिक आपदाएं, भूकंप, बाढ़, सूखा, ज्वालामुखी आदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली प्राणीजात और वनस्पति जात को क्षति पहुंचाती हैं, जिसके परिणाम स्वरूप प्रदेशों की जैव विविधता में बदलाव आता है। और प्राकृतिक संसाधनों का पर्यावरण संसाधनों व पर्यावरण संरक्षण की अंतर्राष्ट्रीय संस्था जो आपको मैंने पहले बताई, यह है IUCN ने संकटापन्न पौधों व जीवों की प्रजातियों को उनके संरक्षण के उद्देश्य से तीन वर्गों में विभाजित किया है। हमारे देश में जो पेड़ पौधे हैं, जो जीवों की प्रजातियां हैं प्रजातियां हैं, यह इनको तीन वर्गों में विभाजित किया गया है। जो संकटापन्न समाप्त होने वाली प्रजातियां हैं, तो सबसे पहले संकटापन्न प्रजातियां, वे सभी प्रजातियां शामिल हैं जिनमें जिनके लुप्त होने का खतरा है। आज विश्व की 10 प्रतिशत पादप जातियां यानी पेड़ पौधों की जातियां संकटग्रस्त जातियों की श्रेणी में हैं। और दूसरा है सुभेद प्रजातियां। सुभेद प्रजातियां क्या है? वे प्रजातियां जिन्हें यदि सुरक्षित नहीं किया गया तो निकट भविष्य में उनके विलुप्त होने का खतरा है। इनकी संख्या अत्यधिक कम होने के कारण इनका जीवित रहना सुरक्षित नहीं है। और तीसरे जो वर्ग है वह है दुर्लभ प्रजाति। दुर्लभ प्रजाति में संसार में इन प्रजातियों की संख्या बहुत कम है, बहुत रेयर है इनकी प्रजातियों की संख्या। ये प्रजातियां कुछ ही स्थानों पर सीमित हैं या बड़े क्षेत्र में विरल रूप से बिखरी हुई हैं। तो ये तीन प्रकार की प्रजातियां हैं संकटपन्न, जिनका कि संरक्षण या बचाना बहुत ही आवश्यक है, अदरवाइज इनका दर्शन दुर्लभ हो जाएगा और जो कि जैव विविधता के लिए बहुत ही बड़ा खतरा है। अब है जैव विविधता का संरक्षण, यानी जो विविधता हमने देखी पेड़ पौधों की, वनस्पतियों की, जीव जंतुओं का, इनका संरक्षण क्यों आवश्यक है? तो बढ़ती हुई मानव जनसंख्या, प्रदूषण और प्राकृतिक संसाधनों के अत्यधिक दोहन से पारिस्थितिक संतुलन बिगड़ रहा है, जिससे जीवों की अनेक जातियों के विलुप्त होने का संकट उत्पन्न हो गया है।
जातियों के विलुप्त होने से जैव विविधता घटती जा रही है। जैव विविधता की वर्तमान स्थिति को बनाए रखना है जैव विविधता संरक्षण कहलाता है। उन्नीस सौ बानवे में ब्राज़ील के रियो डी जेनेरो में हुए जैव विविधता के सम्मेलन में लिए गए संकल्पों का भारत ने समर्थन किया तथा समझौते पर हस्ताक्षर किए। सम्मेलन में जैव विविधता संरक्षण के लिए प्रमुख तरीके अपनाए गए या फिर उनको उपाय बताए गए। कौन-कौन से उपाय हैं जिनको करके हम इन संकटपन्न प्रजातियों का संरक्षण कर सकते हैं। पहला है संकटापन्न प्रजातियों के संरक्षण का प्रचार करना, प्रजातियों के लुप्त होने से बचाने के लिए योजनाएं बनाना, प्रत्येक देश को वन्य जीवों के आवास को चिन्हित कर उनकी सुरक्षा करना, प्रजातियों के पलने बढ़ने तथा विकसित होने के स्थान संरक्षित हों, वन्य जीवों व पौधों का अंतर्राष्ट्रीय व्यापार नियमों के अनुरूप हो। ठीक है, तो आपने जैसा कि इस लेसन को देखा और समझ में आ गया होगा कि हमें अपने आसपास के वातावरण को स्वच्छ और साफ सुथरा बना करके जितने भी जैविक विविधता है उसको बचा के रखना है, उसको बना के रखना है, जिससे कि आने वाली पीढ़ी उसका लाभ उठा सके और अपना स्वस्थ जीवन यापन कर सके। आपको मैं एक प्रश्न दे रही हूँ जिसका उत्तर आपको वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में लिखना है। जैव विविधता को इंग्लिश में क्या कहते हैं? जैव विविधता को इंग्लिश में क्या कहते हैं? इसका आंसर आपको वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में करना है। तो आशा है आपको लेसन समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि अब अगली जो वीडियो बनेगी वो आपको ज्योग्राफी के प्रैक्टिकल लेसन पर बनेगी। तो जिससे आप इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लें ज़रूर, जिससे कि उस लेसन के वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो मिलते हैं अगले लेसन के वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Thank you, take care.